हेलो दोस्तों और विद्यार्थियों, आप सभी का All Round Knowledge में स्वागत है। और आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं कि आप किस तरह से नोटिस लिख सकते हैं। जी हाँ विद्यार्थियों, मान लीजिए कि आप अपने स्कूल के कैप्टन हैं और आपके स्कूल में आपके ही साथी मोबाइल फ़ोन का यूज करते हैं और यह स्कूल में अलाउ नहीं है या अलाउ है भी तो अच्छे यूज के लिए, तो आप अपने दोस्तों को सचेत करते हुए, अलर्ट करते हुए एक नोटिस लिखिए और चिपका दीजिए अपने स्कूल में कि आइंदा मोबाइल फ़ोन यूज़ न करें, अन्यथा टीचर से आपको पिटाई लग सकती है। और विद्यार्थियों, यदि आप क्लास 8, 9, 10, 11 या 12 में हैं तो आप मेरे चैनल के सभी वीडियोज़ को ज़रूर देखिए, खासतौर से वॉइस के वीडियोज़ को देखिए, नरेशन के वीडियोज़ को देखिए, paragraph writing, letter writing, translations, special knowledge of English grammar and many more. तो विद्यार्थियों, इंतजार किस बात का, what are you waiting for? अभी तुरंत सब्सक्राइब कीजिए और सभी वीडियोज को जरूर देखिए। You are school captain, write a notice requesting students not to use mobile phones in the school. तो यहाँ पर आप डेट मेंशन कर देंगे, misuse of mobile phones, the students of our school are reported to be bringing mobile phones in the school. और ऐसा पता चला है, रिपोर्ट मिला है कि हमारे स्कूल के स्टूडेंट्स अपने साथ मोबाइल ला रहे हैं। We do not object to their carrying phones in the school as it is a vital medium of communication. और हमें कोई एतराज़ नहीं है कि वे मोबाइल फ़ोन अपने साथ लाते हैं, क्योंकि यह कम्युनिकेशन का एक वाइटल मीडियम है, एक बहुत ही महत्वपूर्ण मीडियम या माध्यम है। But we come to know that some boys and girls of our school, especially students of class 11th and 12th, use them unnecessarily in the common rooms, libraries and corridor. और मुझे ऐसा पता चला है कि कुछ लड़के और लड़कियां खास तौर से क्लास 11th और 12th के अनावश्यक रूप से अननेसेसरली मोबाइल फ़ोन का यूज करते हैं, कभी कॉमन रूम में, कभी लाइब्रेरीज में, कभी कॉरिडोर में। This is an evil practice that hampers the academic atmosphere of the school. और यह एक evil practice है जो स्कूल के एकेडमिक एटमॉस्फेयर को, यानी कि पढ़ने लिखने के माहौल को हैम्पर करता है, रोकता है, बाधित करता है। Before we force the teachers and the school authority to take any strict action against us, as school captain, it is my duty to alert the students about its misuse. और इससे पहले कि टीचर्स और स्कूल अथॉरिटी मजबूर हो जाए कोई स्ट्रिक्ट एक्शन उठाने के लिए, स्कूल कैप्टन के रूप में मेरा यह कर्तव्य है कि मैं आप सभी स्टूडेंट्स को अलर्ट कर दूं अबाउट इट्स मिसयूज, इसके मिसयूज के बारे में। We do not want to be punished for our indecent attitude. और हम अपने इनडिसेंट एटीट्यूड के लिए पनिश्ड नहीं होना चाहते हैं, सजा नहीं लेना चाहते हैं।
The students who indulge in the habit of using phones for no cause at all are advised to give up the same as soon as possible. और ऐसे स्टूडेंट्स जो बिना किसी प्रॉपर वजह के mobile phone का यूज करते हैं, उन्हें सलाह दी जाती है कि वे अपनी इस आदत को जल्द से जल्द गिव अप कर दे, सुधार ले, छोड़ दे। As grown-up senior students, we should not set any example before our juniors that will be followed to create nuisance in the school. और एक सीनियर स्टूडेंट्स होने के नाते यह हमारा कर्तव्य है कि हम जूनियर स्टूडेंट्स के सामने एक अच्छा एग्जाम्पल सेट करें और इस तरह के एग्जाम्पल सेट करेंगे तो वे लोग फॉलो करेंगे और फिर स्कूल में न्यूसेंस क्रिएट होगा, यानी कि एक तरह से उपद्रव मचेगा। और यहाँ पर काउंटर साइंड है, यानी कि हेडमास्टर सिग्नेचर करेंगे और यहाँ पर जो है साइंड है जो स्कूल के कैप्टन है, एसडी यानी कि साइंड। उम्मीद करता हूँ विद्यार्थियों कि आज का यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। यदि यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो इस वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। और विद्यार्थियों, अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। एंड स्क्रीन के रूप में बहुत सारे प्लेलिस्ट आपको नज़र आ रहे होंगे, किसी एक पर क्लिक कीजिए और सभी वीडियोज को जरूर देखिए। अपनी पढ़ाई की जर्नी शुरू कर दीजिए और यूं ही समय बर्बाद नहीं कीजिए। All right dear students and friends, thanks for watching. Have a great day. Enjoy yourself.